हेलो my dear students, अब हम करेंगे जी क्लास इलेवेंथ Accounts का by D K Goel book chapter Bills of Exchange का क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू। देखिए, जैसे Bills of Exchange जब हमने स्टार्ट किया था, इसके फोर केसेस थे Bills of Exchange के। सिंपल जो ट्रेड बिल, जिसे ट्रेड बिल भी बोला जाता है, एक आपके यहाँ पर एकोमोडेशन होता है, मतलब जो बिल है वो trade bill and accommodation bill होता है। जब हमने स्टार्ट किया था, ये था जी केस नंबर, देखिए case number first, retaining the bill till due date, this is a case number first. और केस नंबर बी था जी discounting of bill from the bank. जब डिसऑनर की बात नहीं थी, नॉर्मल ट्रेड बिल की बात थी, जब फर्स्ट टाइम बिल लिखा जाता है। Case number C endorsement of a bill and case number D था जी sending the bill to bank for collection. Four cases थे नॉर्मल ट्रेड बिल के, या कह लीजिए बिल के। उसके बाद एक जस्ट स्मॉल सा टॉपिक आया था क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ के बाद, ये retiring a bill under rebate. ये जस्ट एक टॉपिक था, ये ना किसी केसेस के अंडर आता है ना इंडोर्समेंट के अंडर आता है, ये कोई केस नहीं है, ठीक है जी। केसेस मेन फोर ही थे। ये जस्ट एक टॉपिक था कि अगर रिबेट के अंडर अगर हम रिबेट लेना चाहते हैं, डिस्काउंट ले, डिस्काउंट लेना चाहते हैं रिटायरिंग पे बिल जब मैच्योर हो जाता है, ठीक है, तो उसके रिगार्डिंग एक जस्ट स्मॉल सा टॉपिक था ये वाला। अब नया टॉपिक हमने क्या स्टार्ट किया हुआ था, dishonour, dishonour of a bill, dishonour या डिसऑनर, ठीक है जी, Dishonour ऑफ अ बिल। देखिए यहाँ से हमने स्टार्ट किया हुआ था। अब Dishonour ऑफ अ बिल भी थ्री फोर टाइप्स का होता है मेनली, ठीक है जी। ये देखिए डिसऑनर क्या है, सिंपल डिसऑनर है कि जब अगर बिल डिसऑनर हो जाता है तो उसकी पेमेंट वो कुछ दिनों बाद जो वाई पार्टी होती है, सेकंड पार्टी, वो दे देती है। ये तो कह लीजिए चाहे dishonour of a bill first case कह लीजिए इसका, या फिर फर्स्ट और सेकंड को कई बार हम सम अप भी कर देते हैं, फर्स्ट और सेकंड को इकट्ठा एक केस मान लिया जाता है डिसऑनर के केस। ये हम डिसऑनर के केस डिस्कस कर रहे हैं। Dishonour and renewal of a bill, जब डिसऑनर हो जाए बिल और उसके बावजूद वो रीन्यू कर दे बिल, कौन, ए पार्टी, ठीक है जी, ए पार्टी रीन्यू कर दे फिर से बिल, यानी कि यहाँ कोई बैंक का सीन नहीं है, ये ध्यान रखना, ठीक है। ये सिंपल केसेस है डिसऑनर का, चाहे दोनों को सम अप कर देना, चाहे केस वन केस टू ऐसे भी बना सकते हैं। Fourteenth A, fourteenth B and fifteen, ये थे, थे, तीनों केसेस थे जी डिसऑनर के, जब रीन्यू कर दिया जाता है bill. Case number two dishonour के ही रिगार्डिंग क्या था जी, जब डिस्काउंटेड करवा लिया जाता है, यानी कि बिल डिस्काउंट करवा लिया ए पार्टी ने, एक्स पार्टी ने, फर्स्ट पार्टी ने डिस्काउंट करवा चुका था बिल, पर ये नहीं पता था कि वो बिल मैच्योरिटी पे डिसऑनर हो जाएगा, ठीक है जी। ये वो वाला केस है, dishonour of the bill discounted from the bank, ठीक है जी, डिसऑनर हुआ हुआ बिल वो पहले डिस्काउंट करवा चुका था। ये सेकंड केस है। अब चलते हैं जी थर्ड केस और लास्ट केस डिसऑनर के केस में। आपको ये क्यों दिखाई जा रहा है? क्योंकि इनमें डिफरेंशिएट है जब एंट्रीज करनी है, हमने जर्नल एंट्रीज करनी है, ठीक है। इसलिए आपको पहले मेन पता होना चाहिए कि क्या बात है, उसके बाद एंट्रीज भी उसी के रिगार्डिंग आप पुटअप करोगे। थर्ड केस है जी dishonour of the endorsed bill. देखिए क्या है, जो बिल होता है आपको पता है इंडोर्समेंट के क्वेश्चंस आपने केस नंबर फोर में, केस नंबर थर्ड में कर लिए थे स्टार्टिंग में। इंडोर्समेंट क्या होता है, जब हमने एक साइड से पैसा किसी से लेना है, दूसरी साइड किसी को देना है पैसा, तो उस केसेस में इंडोर्स्ड कर दिया जाता है बिल, ठीक है। हम ये to up to any extent of time, यानी कि किसी भी पार्टी को next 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 endorse कर सकते हैं बिल। पर इंडोर्स कर चुके थे बिल, इंडोर्स किया हुआ बिल डिसऑनर हो गया, ठीक है, क्योंकि हमें थोड़ी ना पता था, हमने तो जब ट्रांजैक्शन हुई, जब हमारी बातचीत हुई, उसी टाइम किसी नेक्स्ट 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 पार्टी को इंडोर्स कर दिया था, पर जब उसकी ड्यू डेट आई तो पता लगा जी ये तो इंडोर्स बिल है। तो इन तीनों केसेस में देखिए कैसे एंट्रीज की थी अभी हमने, ठीक है जी, सिंपल केस है। वैसे इनकी नॉर्मल एंट्रीज हम कैसे की थी जब सिंपल केसेस थी, ये तो डिसऑनर का केस है ना। नॉर्मल में हमने क्या करते हैं, सिंपल जो हमने एंट्री की होती है उसकी ऑपोजिट कर देते हैं, जैसे रवि टू बी आर है, ठीक है जी, B R to B Ravi to B R करते हैं, सॉरी, ठीक है, सिंपल कर देते हैं बस ऐसी, रवि टू बी आर कर देते हैं, यहाँ कैश भी आना था, to B R to cash. ये कैश किस चीज़ के जी, नोटिंग चार्जेस, जब डिसऑनर का, देखिए वैसे हम क्या करते थे, ये एंट्री करते थे डिसऑनर की, रवि आ, हाँ जी ठीक है, बी आर से एक्सेप्टेंस मिलती है ना, B R to Ravi, Ravi मतलब सेकंड पार्टी। जब डिसऑनर हो जाता है फिर हम क्या करते हैं, इसका इसका सिर्फ सिंपल ऑपोजिट करते हैं, Ravi Y account Y debit to B R करते हैं ये। पर जब डिसऑनर का केसेस होता है, उन डिसऑनर के केसेस में आपको तीनों तीनों केसेस कंप्लीटली अच्छे से पता होने चाहिए। सिंपल सी बात है, बस देखिए जब यहाँ डिसऑनर हो गया बिल तो नोटिंग चार्जेस पे करने पड़े नोटरी को, ठीक है, फॉर्मेलिटीज़ पूरी करवाने लिए डिसऑनर के बिल की। तो जो वन हंड्रेड या जितने भी पेमेंट की है ये कौन पे करेगा, एक्स पार्टी पे करती है वाई के बिहाफ पर। ये तीनों एकदम से लर्न कर लेना, डिफरेंशिएट कर लेना, तीन केसेस है डिसऑनर के। जैसे चार cases normal bills of exchange के थे, ऐसे ही Bills of Exchanges में डिसऑनर के तीन केसेस है, तीन टाइप्स की एंट्रीज है, ठीक है जी। आज हमारी एंट्री क्या, एक्चुअली लास्ट एंट्री है केस थर्ड की, ठीक है जी। हमने क्या किया, टू कैश नोटिंग चार्जेस जितने भी थे एक्स ने पे कर दिए वाई के बिहाफ पे। सेकंड एंट्री हम क्या करते थे, वाई डेबिट टू बैंक, ठीक है जी। बैंक को क्यों लिया गया? क्योंकि डिस्काउंटेड बिल है, डिस्काउंट हो चुका था बिल, बैंक से पैसे आ चुके थे, तो वापस एंट्री कर देंगे, बैंक को वापस भेज देंगे, पर इस टू बैंक में नोटिंग चार्जेस भी इंक्लूड करके भेजेंगे, ठीक है, क्योंकि वो डिसऑनर हो चुका। यहाँ पे क्यों? क्योंकि ये जो बैंक है, बैंक ने पे करे हैं noting charges on the behalf of Y, क्योंकि देखिए तीनों तीनों केसेस में वाई डिफॉल्टर है, ठीक है, सेकंड पार्टी डिफॉल्टर है, क्योंकि वाई ने पेमेंट देनी थी, वाई ने एक्स की पेमेंट देनी थी, एक्स ने सोचा चल यही बिल मैं इंडोर्सी को दे, दे देता हूँ, कोई क्रेडिटर है उसको दे देता हूँ, उसने ये बिल इसको दे दिया, वाई टू इंडोर्सी। ये कौन सी एंट्रीज हैं? जब इंडोर्समेंट का नोटिस आ जाता है वो वाली एंट्रीज लिखी जाती है। देखो ये तो रिवर्स होती है फर्स्ट केस में, सेकंड में आपको पता है हम Y debit to B R ना करके बी आर की जगह बैंक लिखते हैं। थर्ड केस में वाई डेबिट टू इंडोर्सी, बस जस्ट आपको ये बतानी थी, इसके कारण ये पूरा आपके लिए स्ट्रक्चर तैयार किया सो that कि आपको नेक्स्ट जितने भी हम क्वेश्चंस एक्चुअली पहले भी कर चुके हैं डिसऑनर के, वो भी यहाँ पे कवर अप हो गए डिसऑनर के सारे के सारे, ठीक है जी। ये ध्यान रखना, वाई डेबिट टू इंडोर्सी। इस वाई और टू इंडोर्सी में क्या क्या इंक्लूडेड है? इसमें जो वाई के बिहाफ पर नोटिंग चार्जेस है, ठीक है, एक्सपेंसेस पे करा है, किसने पे करा है जी? पेड बाय इंडोर्सी, जो थर्ड पार्टी आई थी उसने पे करा है, क्योंकि उसका थोड़ी ना कोई कसूर था, उसने तो पैसे लेने थे, किससे लेने थे? एक्स से लेने थे, पर एक्स ने आगे वाई से लेने थे, ठीक है। It means Y के बिहाफ पर इंडोर्सी ने पेमेंट कर दी, ठीक है, पेड बाय इंडोर्सी। जो नीचे लाइन लिखी गई it means noting charges के रिगार्डिंग लिखी गई है, ठीक है जी। फर्स्ट केस में कैश पेमेंट करी नोटिंग चार्जेस की वाई के बिहाफ पे, सेकंड केस में बैंक ने पे करे वाई के बिहाफ पे, थर्ड केस में भी इंडोर्सी ने पे करे on behalf of Y Y Y, तीनों केसेस में, ठीक है, क्योंकि पेमेंट हमने वाई से लेनी थी, वो मेच्योरिटी डेट पे या जो भी लिखा होता है उसके अकॉर्डिंग डिसऑनर हो गया बिल। ये तो था जी अपनी तीनों की डिफरेंशिएट करना। अब चलते हैं जी आज जो हमारा क्वेश्चन है इंडोर्स वाला, लास्ट नंबर केस है एक्चुअली आज हमने जो स्टार्ट करना है। वेरी सिंपल वेरी इजी है, ठीक है, बस जस्ट कंसेप्ट समझना है और आपने जो मेन बातें हैं वो क्या करना है इसमें। देखिए यहाँ ना लास्ट में, ठीक है जी, रवि मोहन राकेश, ये थोड़ा सा सिस्टमेटिक वे में नहीं लिखा हुआ, आप कभी भी ऐसा नहीं करोगे। पहले यहाँ से तीन के तीन पार्टीज के नेम चूज करोगे, छांटोगे। कैसे छांट छांटोगे हम इधर से देखते हैं जी, ठीक है जी। हमें पता है रवि कौन है, रवि परचेज्ड फ्रॉम मोहन, आप कैसे सेटिंग करोगे इसकी? Ravi purchased from Mohan, Mohan पहली पार्टी, रवि दूसरी पार्टी, राकेश तीसरी, तीसरी पार्टी। कभी भी इसको उल्ट पुल्ट नहीं लर्न करना, ना ही लिखना है, ना ही एंड में अकाउंट्स ऐसे मेंटेन करने हैं। उन्होंने कहा journal entries in the books of Ravi, Mohan and Rakesh, तीनों की बुक्स में जर्नल एंट्रीज करनी है। बेसिकली क्या है, एक्स वाई और इंडोर्सी पार्टी है राकेश, ठीक है जी। इस क्वेश्चन में क्या है, मोहन एक तरफ से तो पैसे लेने वाला है, एक तरफ से देने वाला है। मोहन ने रवि से पैसे लिए, मोहन ने राकेश को पैसे दिए। जैसे मोहन रवि से इंटरेस्ट इंक्लूड करके लेता है, ऐसे ही मोहन भी राकेश को विद इंटरेस्ट बिल लिखेगा उसके ऊपर, ठीक है, एक्सेप्टेंस करके देगा राकेश को, ठीक है। एक साइड वो ले रहा है पैसे, दूसरी साइड वो राकेश को दे रहा है। तीन, तीन पार्टीज का केस है। देखिए कैसे जी, on tenth of April two thousand eighteen Ravi purchased from Mohan goods. तीस हजार की रवि ने मोहन से सामान परचेज किया। जो सी जी एस टी और एस जी एस टी है, ये आपको पता है नाइन परसेंट ईच है, इसका कुछ नहीं करना होता, क्योंकि देखिए यहाँ पर रवि ने परचेज किया ना, जो ओनर होता है, बिजनेसमैन होता है, वो जिसको सामान सेल करता है, सेल के साथ साथ अगर दस रुपए की चीज़ है, एक कुछ कुछ परसेंटेज जी एस टी और सी जी एस टी दोनों कस्टमर से ही चार्ज करता है, ये बात याद रखना बस, ठीक है जी। अगर हम सेल की एंट्री लिखते हैं, ठीक है, ये वाली बात कैसे याद रखोगे, सेल की एंट्री के साथ ही आपका यहाँ पर देखिए आउटपुट चला जाता है, याद रखना। परचेज के साथ हमेशा इनपुट चला, इनपुट जाता है, ठीक है जी। सेल के साथ आपने याद रखना, सेल के साथ आउटपुट जाएगा। देखिए कैसे होगी एंट्री, ठीक है जी। रवि तीस हजार का बेसिकली सामान था, ठीक है। ये क्या है जी, in the books of Mohan, सबसे पहले आप लिखोगे बुक्स ऑफ मोहन, फिर जर्नल, यहाँ पर जी अप्रैल एट, अप्रैल टेन को, टेन अप्रैल की एंट्री है, ठीक है जी। टेंथ ऑफ अप्रैल में देखिए to sales thirty thousand, to output, आपने याद रखना सेल, क्योंकि तीस हजार का तो सामान रवि लेकर जा रहा है, हमने रवि को सेल किया ना, हम उसी से ही चार्ज करेंगे सी जी एस टी और एस जी। सी सेंटर के लिए कलेक्ट कर रहे हैं हम टैक्स, एस स्टेट के लिए, ठीक है जी। State H P, U P, M P, Haryana, Punjab, ठीक है, जितनी भी हमारी स्टेट्स हैं उसके लिए। अब ये ईच ईच जब लिखा जाता है, it means ये intra state G S T, C G S T, intra state होता है विद इन स्टेट। अगर इंटर स्टेट होता फिर हम दोनों को ही कंबाइनली आई जी एस टी लिख देते बस। ये अपने आप ही अंडरस्टूड है, विद इन स्टेट पेमेंट हो रही है, कलेक्शन हो रही है, पेमेंट हो रही है इसकी, ठीक है, जो टैक्स लगाया goods and services tax, each लिखा नाइन परसेंट इस पे आ गया, ठीक है। ये एंट्री क्लियर होगी आपकी। सेकंड चलते हैं जी, उसने बी आर लिख दिया, बीस हज़ार ऑन द स्पॉट पेमेंट कर दी, ठीक है जी। किसने, रवि ने पेमेंट कर दी मोहन को। बस आपने भी बुक्स में ऐसे सिस्टमेटिक लिख के रखना है, मोहन रवि राकेश, मोहन रवि राकेश, राकेश एंड की पार्टी है।
बिल्स की देखिए यहाँ पर, ठीक है, ऑन द स्पॉट बाकी के लिए बिल लिख दिया, कंप्लीट हुआ। अब चलती हैं जी थर्ड की तरफ। उसने क्या किया, जो मोहन था साथ के साथ बीस हजार की पेमेंट देनी थी राकेश की, उसने अप्रैल टेन को Rakesh debit to B R account बीस हजार का बिल इंडोर्स कर दिया। इंडोर्स वर्ड जरूर आना ही आना है, अदरवाइज क्वेश्चन का मीनिंग नहीं रहेगा, क्वेश्चन यूजलेस हो जाएगा, इंडोर्स का पर्पज ही नहीं हो, सॉल्व हो, हो पाएगा, ठीक है। क्योंकि जो हमारा टॉपिक है जी dishonour of the endorsed bill, कि जो इंडोर्स किया हुआ बिल है वो डिसऑनर हो जाए, हमारा केस ही यही है, ठीक है जी। ये कर दिया। अब देखनी है जी ये मेन एंट्री जो है, जो आपको इधर समझाई गई थी, ये वाली जून थर्टीन जो ड्यू डेट आई, बिल डिसऑनर हो गया। हम कब कब क्या एंट्री करते थे, हम करते थे Ravi to B R opposite करते थे, ठीक है। रवि टू बी आर भी की है हमने, रवि टू बैंक भी की है हमने, ठीक है जी। अब रवि टू बैंक डिस्काउंटेड के केस में जब डिसऑनर बिल डिस्काउंटेड किया हुआ बिल डिसऑनर हो जाता था, इस केस में आपने रवि टू राकेश करना है, बस ये याद रख लो, और पूरा क्वेश्चन आपको बाकी आता है, बस ये न्यू एंट्री है, ये ये वाली सिर्फ ध्यान में, ठीक है। बाकी सब कुछ आप कर चुके, ये फर्स्ट टाइम आई है ये वाली एंट्री, रवि टू राकेश, रे, राकेश इंडोर्सी पार्टी है जिसको रवि ने पैसे देने हैं, ठीक है जी। बीस हजार एक सौ। अब एक चीज ये ध्यान रखना, one hundred rupees noting charges Rakesh ने पे किए हैं, किसके बेसिस पे, रवि के बिहाफ पे, रवि के बिहाफ पे। पहले कौन पे करता था, मोहन पे करता था, ठीक है जी, सिंपल जब स्टार्टिंग के डिसऑनर के केसेस थे, फिर बैंक पे करता था, ठीक है जी। यहाँ देखिए पहले, अ, फर्स्ट पार्टी पे करती थी, फिर बैंक पे करता था नोटिंग चार्जेस, अब इंडोर्सी पे करेगी नोटिंग चार्जेस, किसके बेसिस पे, एक्स के बेसिस पे, मोहन के बेसिस पे। बस ये एंट्री ध्यान करनी है। अब नेक्स्ट तो जी सिंपल है, अब कुछ खास नहीं है इसमें। अब जी एक साइड क्या है नेक्स्ट क्वेश्चन में देखते हैं थोड़ा सा और, ठीक है जी। पंद्रह चार सौ के in case and accepted a bill for two months for the balance amount drawn on him by Mohan. June तेरह जो आ गई थी जिसकी टू मंथ ऐड करके थ्री डेज ऐड करके डेट आ गई थी। अब मोहन ने endorse the bill to Rakesh, Rakesh को इंडोर्स कर दिया जी, ये भी होगी Ravi, Rakesh to B R होगा। The bill was in dishonour dishonoured on the due date, Ravi debit to Rakesh June तेरह को डिसऑनर की एंट्री। अब ये सौ रुपये क्या नोटिंग चार्जेस ये भी इंक्लूड करके बीस एक सौ कर देंगे हम। अब जी next paragraph second, immediately after the dishonour, जैसे ही डिसऑनर हुआ यानी कि उसी दिन उसी समय जून तेरह को ही एंट्री करनी है। मोहन एक्सेप्टेड, यहाँ देखना दो केसेस हैं, ध्यान से पढ़ना, जो निचले वाला पैराग्राफ है, एक साइड पेमेंट सब कुछ आ रहा है, दूसरी साइड जा रहा है। मोहन एक साइड तो पेमेंट कर रहा है मोहन राकेश की, दूसरी साइड मोहन रवि से सब कुछ एक्सेप्ट, एक्सेप्ट कर रहा है जी, ठीक है जी।
Mohan accepted a new bill drawn by Rakesh. Rakesh ने मोहन के ऊपर एक बिल लिखा, ठीक है, यहाँ पर ये एक्सेप्टेंस देगा। जून तेरह को हम एंट्री करेंगे जी, Rakesh debit to BP account bills payable account बीस हजार तीन सौ रुपये की, ये ध्यान रखना, बीस, बीस हजार तो वो वाले थे जी इसके, ठीक है जी, बीस हजार, हाँ जो बिल था, देखिए यहाँ पर कैसे, यहाँ पे देखिए जी बीस हजार तीन सौ की, देखिए एक तो नोटिंग चार्जेस ये थे, ठीक है, क्योंकि उसने पे कर दिए थे, किसने, राकेश ने, सौ रुपये तो इसके ये वापस देने हैं, टू हंड्रेड रुपीज़ उसने इंटरेस्ट के लिए बोला है राकेश को कि जो तुमने मेरा ये बिल डिसऑनर कर दिया। राकेश ने मोहन को बोला कि इंटरेस्ट ड्यू की ये एंट्री भी देख लो बच्चे ध्यान से, जून तेरह को आपने यही वाली वर्डिंग लिखनी है, इंटरेस्ट पेएबल या इंटरेस्ट ड्यू लिख देना है, क्योंकि यहाँ पर हम इंटरेस्ट ड्यू कर रहे हैं, पे नहीं कर रहे। पे हम करेंगे नेक्स्ट एंट्री में, इसमें एक्सेप्टेंस दे दी हमने इन दोनों को ऐड करके, twenty thousand main amount bill की जो Dishonour हुआ है, ठीक है, सौ रुपये नोटिंग चार्जेस, टू हंड्रेड जो, अ, मोहन ने राकेश के साथ कमिटमेंट करी है दो सौ रुपये इंटरेस्ट की, ठीक है, बीस हज़ार तीन सौ का राकेश एक्सेप्टेंस दे देगा उसको बिल्स की, ठीक है जी, bill drawn by Rakesh, acceptance given by Mohan. ये एंट्री खराब नहीं करनी, ऐसे ही करनी है, बैंक या कैश कहीं नहीं आएगा, सिर्फ इंटरेस्ट ड्यू किया, यहाँ से अंडरस्टूड है। देखो ड्यू का जो ड्यू वर्ड होता है इसके दो मीनिंग्स है, ठीक है, अगर तो वो डेबिट है it means इस, इसने देनी है, इस मोहन पार्टी ने देना है, अगर इंटरेस्ट क्रेडिट है it means हमें मिलना है। आप इंटरेस्ट पेबल भी लिख सकते हो या इंटरेस्ट ड्यू, ड्यू सबके लिए चल जाएगा, पर यहाँ इंटरेस्ट पेबल होगा। नेक्स्ट एंट्रीज में जब हम टू इंटरेस्ट लिखेंगे तो इंटरेस्ट रिसीवेबल, यानी कि पेबल का मतलब पे होने योग्य है, हुआ नहीं है, पे एबल, एबल योग्य है, ठीक है, ड्यू ऐसे करनी है इसकी एंट्रीज, ठीक है जी। इसके बाद हम नेक्स्ट एंट्रीज भी दिखा दें इसकी, ठीक है, पहले थोड़ी सी एक बारी और, अ, क्वेश्चन रीड करते हैं, थोड़ा सा और रह गया जी। Mohan accepted new bill Rakesh in which 200 for interest were also included. यहाँ तक जी खत्म हो गया काम। मोहन और राकेश की जो बातचीत चली, ध्यान देना इस बात की तरफ, दो दो बिल्स की एंट्री है लास्ट पैराग्राफ में, ये वाला कर दो क्लोज कंसेप्ट, ये वाला, ठीक है जी। जो राकेश की एंट्रीज हैं वो तो सिंपल सी जर्नल सी एंट्रीज हैं, ऑपोजिट करनी होती है। यहाँ पर दो सौ रुपये वो इंक्लूड हो गए जी इंटरेस्ट के, जो राकेश ने बोला, राकेश ने बोला in which rupees two hundred for interest were also included. कहता भाई तू बिल लिख के दे, राकेश, राकेश कह रहा है मोहन को, उसमें सौ रुपया नोटिंग चार्जेस ऐड कर, दो सौ रुपये मेरे इंटरेस्ट के ऐड कर और बीस हज़ार वो ऐड कर, बीस हज़ार तीन सौ का बिल लिख दे दे, चलो एक्सेप्टेंस होगी, काम खत्म। अब जी जो मेन चक्कर रवि ने पाया था वो क्या करते हैं, रवि, रवि ने क्या काम खराब करा सारा, ठीक है जी। रवि के कारण परेशानी हुई मोहन को भी एंड और किसको हुई जी? मोहन को, राकेश को भी हुई, ठीक है, क्योंकि मोहन को क्या पता था कि वो रवि वाला बिल डिसऑनर हो जाएगा। अब मोहन, जैसे राकेश ने मोहन को तंग करा, मोहन अब रवि को परेशान करेगा। देखिए कैसे, after twenty days of the dishonour of the bill, बीस दिनों बाद जब डिसऑनर हुआ है बिल, उसके बीस दिनों के बाद, यानी कि जून तेरह को डिसऑनर हुआ, ध्यान रखना जून तेरह को सारी बातचीत हुई, plus twenty days, twenty days आप ऐड करोगे जी, जुलाई तीन बन गई, ठीक है। सी, सीधा सा बात है बिल्कुल ही, उसमें कितने मंथ दिन पड़े हैं बस अपने आप कैलकुलेट कर लेना, ठीक है जी। आफ्टर ट्वेंटी डेज जुलाई थ्री बन गई अपनी। जुलाई थ्री को क्या हो रहा है, Ravi paid full amount, Ravi paid full amount to Mohan, ध्यान दीजिए इंक्लूडिंग फिफ्टी एज इंटरेस्ट। इसको कहीं शो तो करेंगे ना, इंक्लूड तो कर दिया, उसने कह दिया कि मेरे को पेमेंट चाहिए, एक सौ रुपये नोटिंग चार्जेस लेने हैं हमने इससे, ठीक है जी। देखिए जो सौ रुपये नोटिंग चार्जेस हैं बेसिकली तो मोहन ने, मोहन ने रवि से लेने थे, पर मोहन ने वो सौ रुपये राकेश को पेमेंट कर दी, एक बारी तो उसका काम ख़त्म कर दिया राकेश का। अब हम जो रवि है उससे बीस हज़ार main amount plus one hundred noting charges plus पचास रुपये इंटरेस्ट, बीस हज़ार एक सौ पचास रुपये की अमाउंट हम रवि से चार्ज करेंगे। उसके ऊपर हमने बिल है, बिल ने उसने कह दिया कि मैं पेमेंट कर रहा हूँ डे रवि पेड, ठीक है, बिल बुल कुछ भी नहीं है, कोई एक्सेप्टेंस नहीं, यहाँ पर वो क्लियर करके चला। रवि कह रहा है कि बस सारा टोटल बता दीजिए कितना होगा, मैं अभी on the spot cash payment कर रहा हूँ, ठीक है। राकेश ने बिल लिखवाया था, देखिए दोनों में कौन सी अमाउंट का फ़र्क है, सिर्फ इसका, उसका इंटरेस्ट टू हंड्रेड है, राकेश का इसका जो इंटरेस्ट है फिफ्टी रुपीज़, सिर्फ इस, इस वाली अमाउंट का फ़र्क है बीस हज़ार, बीस एक सौ पचास और वो थी बीस तीन सौ, ठीक है, ढाई सौ रुपीज़ का देखिए यहाँ पे टू हंड्रेड रुपीज़ का, नहीं sorry one fifty, one fifty rupees का ओनली फ़र्क है ये वाला। देखिए यहाँ पर, यहाँ पर हमारी अमाउंट कितनी है, बीस, बीस हज़ार तीन सौ आई है ये वाली, ठीक है जी, और बीस तीन सौ आई है यहाँ पर बीस एक सौ पचास, वन फिफ्टी रुपीज़ का क्या फ़र्क है, यही वाला वन फिफ्टी, क्योंकि वो इंटरेस्ट टू हंड्रेड चार्ज कर रहा है, ये इंटरेस्ट फिफ्टी रवि से, यानी कि मोहन रवि से तो पचास रुपये ले रहे हैं इंटरेस्ट के, पर जो राकेश था उसने मोहन से दो सौ रुपये लिए इंटरेस्ट के, यही इनकी वैल्यू का फ़र्क है, अदरवाइज दोनों की बिल की अमाउंट सेम है।
ठीक है जी, बस अब यहाँ पर खत्म हो रहा है अपना question. Ravi paid full amount to Mohan including 50 as interest, show journal entries in the books of Ravi Mohan Rakesh. ये उल्ट पुल्ट लिखी हुई है, रवि मोहन राकेश का सीक्वेंस नहीं है, ध्यान रखना। मोहन रवि एंड राकेश का है, अपने पास फटाफट से पेंसिल से यहाँ लिख लेना होता है, ठीक है। उसी के अकॉर्डिंग माउथ, अपने माउथ में मन में मान के चलना है, रवि र-, मोहन रवि राकेश, मोहन रवि राकेश। अगर ऐसे पढ़ोगे सारा क्वेश्चन कुछ और ही चला जाएगा कहीं और ही, ठीक है। इस बात का बच्चे ध्यान रखना बहुत ज़्यादा, अदरवाइज क्वेश्चन बहुत सिंपल है, लॉजिक समझना। देखिए जुलाई 3 आफ्टर 20 डेज ऐड करके रवि का इंटरेस्ट पहले ड्यू करना है, याद रखना, ठीक है। वो कंसील्ड स्टेटमेंट है बेसिकली, ये एकदम क्लियर नहीं लिखा हुआ, ठीक है, इंक्लूड कर दिया बस। तो हमने तो एक बारी शो ऑफ करना है ना, 50 रुपीज़। इंटरेस्ट रिसीवेबल आने योग्य है, या लिख दीजिए इंटरेस्ट ड्यू। चलो जी अब कैश, रवि कहता बता दो जी कितना हुआ हमारा पेमेंट, हम दे देते हैं। जुलाई 3 को cash account debit to Ravi. Ravi ने पूरा हिसाब किताब अपना क्लियर कर दिया, 20,000 plus 100 plus 50 cash received from Ravi. यहाँ तो होगी जी बुक्स, मोहन की बुक्स में जर्नल एंट्रीज का काम खत्म। अब चलते हैं जी रवि की। आपको पता है कि फर्स्ट और सेकंड पार्टी, फर्स्ट पार्टी में थोड़ा सा ज़्यादा प्रॉब्लम होती है एंट्रीज करने में, सेकंड पार्टी है उसमें तो आपको जस्ट ऑपोजिट करना है। अब अपने आप को रवि, पहले मोहन मानना था, अब अपने आप को रवि मानकर सारी एंट्रीज कर देनी है। अप्रैल 10, ठीक है, परचेजेस आपको, आपको हमेशा पता है परचेजेस के साथ इनपुट जाएगा, ठीक है, क्योंकि 30,000 का माल खरीदा पर उसको सताईस सौ, सताईस सौ भी पे करने पड़े। माल उसने गुड्स खरीदी है 30,000 की, पर देने कितने पड़ रहे हैं thirty thousand, thirty five thousand four hundred, fifty four hundred उसको C G S T and S G S T at the rate of 9% each के रिगार्डिंग पेमेंट करनी पड़ रही है, जो कि बिजनेसमैन शॉपकीपर क्या करेगा, सब कस्टमर से C G S T, C G, C G S T, C G S T अलग कलेक्ट करी जाए, करेगा ऐसे ही कलेक्ट, पर एंड में इनके अकाउंट्स क्रिएट कर लिए जाते हैं, ठीक है, लेजर, लेजर क्रिएट किया जाता है, आपने सी जी एस टी वाले चैप्टर में पढ़ा होगा। फिर अमाउंट पूरी कलेक्ट करके जितना भी एंड फाइनेंशियल ईयर आपको पता है फर्स्ट अप्रैल से थर्टी फर्स्ट ऑफ मार्च तक रहता है, थर्टी फर्स्ट ऑफ मार्च को जितनी भी कलेक्शन होगी क-, इकट्ठी करके फिर उसको भेज दी जाती है, बेसिकली जो अमाउंट होती है सी की सेंटर को, एस की एस को, ठीक है जी। देखिए जो बिल लिखा था कैश पेमेंट करी थी अप्रैल टेंथ को, Mohan debit to bills payable to cash account पैंतीस चार सौ, बीस हज़ार और पंद्रह चार सौ की। अ, नरेशन आप, अ, ब-, बच्चे यहाँ से अपने आप ही रीड कर लेना, ठीक है, सिंपल है नरेशन। अब आती है जी नोटिंग चार्जेस की बात। आपको हमेशा पता है हमने लास्ट भी बहुत सारे क्वेश्चंस करे हैं, यहाँ वर्डिंग चेंज नहीं करनी, ब-, सेकंड पार्टी में रवि की केस में, ठीक है, सेकंड पार्टी होती है, यहाँ हमेशा नोटिंग चार्जेस ही लिखने हैं। फर्स्ट पार्टीज में हम उसको कैश करें या बैंक करें या इंडोर्स ही करें, कुछ भी करें, यहाँ नहीं खराब करना। ये अकाउंट नोटिंग चार्जेस के नाम पर ही ओपन होता है वन हंड्रेड, ठीक है। On due date and noting will dishonour on due date and noting charges to be paid June thirteen को, ठीक है जी। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट चलते हैं हम। वेरी सिंपल सा क्वेश्चन है, बिल्कुल भी टफ नहीं है, बस आपने एक एक लाइन पढ़ती जानी है और एंट्रीज बिल्कुल सीक्वेंस में करती जानी है, कुछ भी उल्ट पुल्ट नहीं रीड करना, नहीं पढ़ना। एक बारी कंप्लीट पूरा क्वेश्चन रीड कर लेना, फिर सिस्टमेटिकली कुछ मेन पॉइंट्स को राउंड लगा लेना, जैसे तीन पार्टीज हैं उनको राउंड लगा लेना, ठीक है, इस टाइप में बस आपने सिस्टमेटिक करते जाना। देखिए इंटरेस्ट ड्यू की एंट्री कर दी, ठीक है। इसके लिए क्या है, इंटरेस्ट पेएबल है, नॉट अ रिसीवेबल वर्ड मत लिख देना यहाँ, पेएबल या फिर ड्यू सबके लिए कॉमन है, चाहे पेएबल हो चाहे रिसीवेबल हो, ड्यू सबके लिए यूज होता है, पर पेएबल या रिसीवेबल आपने देख कर लिखना है। जैसे आपको पता है इंटरेस्ट डेबिट किया, यहाँ रवि के लिए ये पे यो-, करने योग्य अमाउंट है फिफ्टी रुपीज़, ठीक है जी। मोहन टू कैश बीस हज़ार एक सौ पचास का इसने पूरी पेमेंट, अभी अभी आपने लास्ट एंट्री करी थी जुलाई तीन को, वो कहता है टोटल बता दीजिए पूरी पेमेंट किसको की, मोहन को, ठीक है, क्योंकि मोहन को ही ये लाइबल था ना पे करने के लिए, मोहन का ही बिल था जो इसने वो करा, डिसऑनर हुआ। अब चलते हैं जी राकेश की बुक्स में। राकेश का डायरेक्ट लिंक है जी, अ, मोहन के साथ, ठीक है, क्योंकि राकेश मोहन, मोहन ने बिल राकेश को दिया था। देखिए सिंपल, अब अपने आप को राकेश मान लेना। B R account debit to Mohan twenty thousand, bill receivable, receivable received, bill B R, sorry B R लिख दीजिए, बी बिल्स रिसीवेबल रिसीव्ड नहीं, बस बी आर लिख देना, ठीक है, B R, B R received from Mohan, ठीक है जी, हमें एक्सेप्टेंस मिली है ना इसकी ट्वेंटी थाउजेंड का। देखिए अब ये ऑपोजिट हो रहा है ना, उसको एक्सेप्टेंस दी थी उसने, मोहन ने राकेश को अप्रैल टेन को। जून थर्टीन क्या हुआ था, ऑपोजिट हो गया। यहाँ पे देखिए डिसऑनर में क्या करते हैं, इसका ऑपोजिट करते हैं एंट्री का, B R account debit to Mohan करा, यहाँ कर देंगे Mohan account debit to B R, पर यहाँ कैश की पेमेंट कर रहा है, नोटिंग चार्जेस, चार्जेस की पेमेंट राकेश कर रहा है on behalf of Ravi, Y party पे वो आ जाएगा। जून तेरह को ही इंटरेस्ट की बातचीत, ये दो सौ वाला देखिए यहाँ पे एक नंबर बिल की बात चल रही है, दो नंबर बिल जो सेकंड नंबर बिल लिखा जाएगा उसकी बात स्टार्ट होगी, दो two hundred rupees, two hundred. अब जो मोहन, मोहन राकेश को बिल देगा उसके रिगार्डिंग बात हो रही है सारी। कहता भाई तू दो सौ रुपये तो मेरे को इंटरेस्ट दे, जो तुम्हारे कारण रवि के कारण मेरी प्रॉब्लम क्रिएट हुई है, ठीक है। रवि भी आपका ही फ्रेंड था ना, मतलब कि रवि का बिल आपके पास आया था, आपने मेरे को दिया, आप दोनों के कारण ही, मोहन और रवि के कारण राकेश को प्रॉब्लम क्रिएट हुई, तो दिस इज़ द रीजन कि टू हंड्रेड रुपीज़, ठीक है, तेने परेशानी एग्जर्शन करी, मतलब परेशानी करा मेरे को, तो आप टू हंड्रेड मेरे को ये पे करो, दो सौ रुपये मैंने आपके रवि के बिहाफ पर वन हंड्रेड ये पे करे, दो सौ, तीन सौ ये हो गए जी, और बाकी ट्वेंटी थाउजेंड मेरी बैलेंस अमाउंट है, जो मेन बिल की अमाउंट है ये वाली, इसका टोटल करके मेरे को बिल लिख दीजिए बस। उसने पेमेंट नहीं करी, एक्सेप्टेंस मांगी है ओनली जून थर्टीन को, ठीक है जी। इंटरेस्ट रिसीवेबल, क्योंकि देखिए टू हंड्रेड ये रिसीव करने योग्य है, ड्यू कर दिया, ठीक है, सेटिंग कर दी टोटल अमाउंट में। अब इसमें सारा ऐड करके जून थर्टीन को हम क्या करेंगे जी, बी आर अकाउंट डेबिट। आपने जब भी एग्जाम में करके आओगे आपने शॉर्ट नहीं यूज़ करना, शॉर्ट ट्रिक्स, बी आर नहीं लिखोगे, बिल्स रिसीवेबल अकाउंट डेबिट, इसके मार्क्स कट जाते हैं बच्चे, याद रखना, ठीक है। हम लोग नहीं यूज़ करते टीचर्स लोग, ठीक है। यहाँ पर बारी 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 लिखने से टाइम बहुत कंज्यूम होता है, बट अंडरस्टूड है सब स्टूडेंट्स को। पर आपने एग्जाम्स में कभी किसी चीज़ का शॉर्टकट नहीं यूज़ करना, याद रखना। अगर आपका क्वेश्चन वन हंड्रेड परसेंट ओके हुआ, पर ज-, अगर उसके एग्जामिनर की निगाह पड़ गई कि इस स्टूडेंट ने शॉर्टकट यूज़ किया, वही नंबर कट जाएंगे, ठीक है। विद द चांस, मतलब बाय चांस अगर निगाह पड़ जाती है एग्जामिनर की, अगर ना पड़े तो बाय चांस फुल मार्क्स भी मिल सकते हैं, ठीक है। बट हर एक की अपनी सोच होती है ना, तो मार्क्स जरूर कटेंगे, मतलब, ठीक है। आपके सिलेबस में ये बात लिखी हुई है कि कहीं पे भी आप शॉर्टकट्स नहीं यूज़ करोगे किसी भी चीज़ के रिगार्डिंग, ठीक है जी। अ, इसने bill, Mohan accepted the new bill twenty thousand plus one hundred plus two hundred, बस इसी के साथ ही आपका सिंपल सा इजी सा क्वेश्चन खत्म होता है। क्वेश्चन नंबर था जी ट्वेंटी टू, ठीक है जी, कंप्लीट। हाँ जी हाँ, बिल्कुल कंप्लीट हो गया, ठीक है। इसको आपने at least twice thrice times read करना है कंप्लीट क्वेश्चंस को। आफ्टर that आप सेटिंग करके चलोगे कि आपके पास सिमिलर सिमिलर, जैसे सिमिलर क्या है, मोहन रवि राकेश ह्यूमन बींग्स है, पार्टीज है, इनको तीनों को एक जैसा राउंड लगा लोगे, तीनों को राउंड राउंड और राउंड लगा लोगे। फिर ड्यू डेट्स देखोगे, अमाउंट देखोगे, फिर आप अपना सी जी स्टार्टिंग से एंड तक कुछ कुछ अंडरलाइंस लगाते जाना, फिर रेट ऑफ इंटरेस्ट देखोगे। फिर जैसे ये पूरे दो हमने ना इनको टू पार्ट्स में डिवाइड कर दिया, तो जो सेकंड पैराग्राफ है आपने भी ऐसे ही ट्राई करनी है, क्योंकि देखिए टोटल फोर लाइंस में दिया हुआ है जो सेकंड पैराग्राफ है, पर फोर लाइंस को बिखेरना नहीं, सिर्फ उसको थ्री पार्ट्स में डिवाइड कर देना, थ्री, ठीक है। लास्ट लाइन तो अंडरस्टूड ही होता है, उसको तो कुछ ज-, ज-, ज़रूरत ही नहीं है, वो तो उसके अकॉर्डिंग आप अपना आंसर रेडी करोगे। जो बाकी टू पार्ट्स है उसको प्रॉपर, अ, सेटिंग करनी है, ठीक है, क्योंकि पहली टू, पहली फुल लाइन और हाफ लाइन में बातचीत हो रही है मोहन और राकेश की, यहाँ तक सेटिंग होगी, इनके वर ऑल्सो इंक्लूडेड तक। फिर आफ्टर ट्वेंटी डेज से सेटिंग हो रही है रुपीज़ फिफ्टी एज इंटरेस्ट, ये सेकंड लाइन हाफ और थर्ड लाइन हाफ की, ठीक है। फिर इसकी ग्रुपिज्म करके रीड करोगे प्रॉपर वे में, बस आपका ऐसी क्वेश्चन सेट होता जाएगा, ठीक है जी। होप सो कि आपको बहुत अच्छे से क्लियर हो गया क्वेश्चन। और इसी के साथ ही स्टूडेंट्स आपने और क्या कर सकते हो, आपने इनसे रिलेटेड एग्जाम्पल बहुत अच्छी दी हुई है, वो भी ट्राई करनी है, ठीक है, साथ के साथ करने की, क्योंकि वहाँ एग्जाम्पल्स में नरेशन बहुत अच्छी लिखी हुई है, टू द पॉइंट है, ब्रीफ में है, ठीक है। सो इससे आपको और ज़्यादा क्लैरिफिकेशन हो जाएगी क्वेश्चंस की। अभी हमने जस्ट फर्स्ट क्वेश्चन किया है, जब भी कोई केस स्टार्ट होता है जो फर्स्ट क्वेश्चन होता है उसका फर्स्ट सेकंड उसको बहुत अच्छे से करना होता है, सो that कि नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चंस कितने हैं, 23, 24, 25 सभी इसी से रिलेटेड आएंगे। अगर आपने फर्स्ट क्वेश्चन अच्छे से नहीं किया, नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चंस अच्छे से हो ही नहीं सकते, ये बात याद रखना, ठीक है स्टूडेंट्स। इसी के साथ ही जी हम कोशिश करेंगे वैसे हम अपने 29, 23 है जी, 3 Bills of Exchange last question, ठीक है जी। हम प्रैक्टिकल प्रॉब्लम्स पे ही डिस्कशन करते हैं, एडिशनल्स नहीं करते। बेसिकली एडिशनल्स क्या होते हैं, एडिशनल्स होते हैं सभी क्वेश्चन जो हम कर चुके हैं उनका सम अप ही होती हैं, ठीक है, जो एडिशनल क्वेश्चंस होते हैं। 30 के 30 क्वेश्चंस यहाँ इलस्ट्रेशंस भी दी होती हैं और प्रैक्टिकल्स भी। हम कोशिश करेंगे 30 के 30 क्वेश्चंस आपके लिए अपलोड कर सकें यूट्यूब पर, ठीक है जी। Thank you students.